खबर मध्य प्रदेश के शिवपुरी से है जहां से एक वीडियो तेजी के साथ वाइरल हो रहा है बदया जा रहा है कि ये वीडियो कर्णी सेना संगटन का है जिसमें कर्णी सेना संगटन के लोगों द्वारा प्रदेश के मुख्यमंत्री को खुले आम गालियां दी गए और कोई जीवन सिंग व्यक्ति के नाम लेकर आगे बढ़ने का बोला जा रहा है अब ये वीडियो कितना सही है ये तो जाँच परताल के बाद ही पता चल सकेगा और इस वीडियो पर भी कोई नेता आगे आकर बोलना नहीं चाहता है लेकिन प्रदेश के सत्ताधारी नेता चुपचाप हैं यहाँ ऐसा अनुमार लगाया जा रहा है कि मध्य प्रदेश में कानूर विवस्था ध्वस्थ हो चुकी है यह जिस संगठन ने मध्य प्रदेश के मुखे मंत्री को गालियां दी है वो कहीं अंदराश्ट्रे देश द्रोही गैंग से मिला हुआ तो नहीं है जिसके चलते सत्ताधारी नेता या प्रशासन चुप है लेकिन पूरे प्रदेश में हर बढ़ाहट है और चुपके चुपके लोग काना फूसी कर रहे हैं ऐसा सुनने में मिला है कि करनी सेना दबंग लोगों का है जो हमेशा अपनी गुन्डागर्दी के दम पर लोगों को डराते हैं जातिगत करके ये लोग पूरी प्रदेश पर राच करना चाहते हैं जी हाँ अब हम आपको बता दें कि कुछ लोगों में ज्वातिगत समिकरण इतना भर गया है कि एक संगठन द्वारा मध्य प्रदेश के मुख्य मंत्री को खुले आम गालिया दे गई और प्रदेश में किसी को कोई असर नहीं पड़ता है क्योंकि अब OVC वर्ग का है जिसे OVC वर्ग में आकरोश है आई जीवन सिंग आगे बड़ो हम दुमारे जागे बड़ो हम दुमारे जागे बड़ो